हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपना YouTube channel ANKUSH GK TEACH पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए IAS interview में पूछे गए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लाई हैं। अगर इस चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे। चलिए बिना कुछ देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं।
एग्जामिनर ने केविनेट से पहला सवाल पूछा, सोने की उस वस्तु का नाम बताएँ जो सुनार की दुकान पर नहीं मिलती हो। केविनेट ने इसका जवाब दिया, चारपाई जो सुनार की दुकान पर नहीं मिलती है। एग्जामिनर ने केविनेट से अगला सवाल पूछा, भारत में चलने वाली पहली ट्रेन का नाम क्या था? केविनेट ने इसका जवाब दिया, सर भारत में चलने वाली पहली ट्रेन का नाम क्वीन मैरी था। एग्जामिनर ने केविनेट से अगला सवाल पूछा, सिर्फ आठ को आठ बार कैसे लिखा जाए ताकि उन्हें जोड़ने पर एक हजार प्राप्त हो? कैबिनेट ने इसका जवाब दिया, सर हम कुछ इस तरह आठ को आठ बार लिखकर उन्हें जोड़ेंगे, इनका योग एक हजार प्राप्त होगा। एग्जामिनर ने केविनेट से अगला सवाल पूछा, ऐसी कौन सी चीज है जो हमेशा जमीन पर होती है पर कभी गंदी नहीं होती है? केविनेट ने इसका जवाब दिया, परछाई जो हमेशा जमीन पर होती है पर गंदी नहीं होती। केविनेट ने फिर अगला सवाल पूछा, आपके जेब में दस चॉकलेट है और आप उसमें से दो चॉकलेट निकाल लेते हैं, तो बताइए कि अब आपके पास कितने चॉकलेट बचे? थोड़ी देर सोचने के बाद कहा, सर दस चॉकलेट ही बचेंगे, क्योंकि जो चॉकलेट को मैंने निकाला था वो भी मेरे पास ही है। फिर एग्जामिनर ने कैबिनेट से अगला सवाल पूछा, ऐसा कौन सा जीव है जिसका खाना इंसान चुराकर खाता है? कैबिनेट ने इसका जवाब दिया, मधुमक्खी। दोस्तों, यह सवाल आपके लिए है, ऐसा कौन सा धर्म है जिसे आगे से लिखो या पीछे से कोई फर्क नहीं पड़ता? इसका जवाब हमें कमेंट में बताना, देखते हैं इसका जवाब कितने लोग दे पाते हैं। फिर कैबिनेट ने एग्जामिनर से अगला सवाल पूछा, दुनिया में पहली बार जब सेल्फी ली गई थी तब कितना समय लगा था सेल्फी को लेने में? फिर कैबिनेट ने जवाब दिया, सर पहली बार जो सेल्फी ली गई थी उसे लेने में तीन मिनट का समय लगा था। कैबिनेट से अगला सवाल पूछा, ऐसा कौन सा जीव है जो लगातार तीन साल तक सोता है?
कैबिनेट ने इसका जवाब बताया, समुद्री घोंघा, जो लगातार तीन साल तक सोता है। एग्जामिनर ने फिर अगला सवाल पूछा, एक मेज पर प्लेट में दो सेब हैं, उसे खाने वाले तीन आदमी हैं, तो कैसे खाएंगे? कैबिनेट ने थोड़ी देर सोचने के बाद कहा, एक मेज पर प्लेट में दो सेब हैं, मतलब तीन सेब हैं, तीनों आदमी एक एक खा लेंगे। साथियों, इस प्रकार के सवाल पूछने का इंटरव्यू लेने वाले का मकसद यह जानना होता है आप किस तरह से सोते हैं अचानक का इस स्थिति में कि आप प्रतिक्रिया देते हैं, आप किस तरह ऐसी स्थिति से बाहर निकलते हैं, आपके जवाब के साथ-साथ चेहरे का भाव भी देखते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।